बाली तहसील के कुण्डाल ग्राम के कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता एवं सरपंच प्रत्याशी को कुंडाल सरपंच के पति के द्वारा कुल्हाड़ी से जान से मारने की साजिश। घायल को घर की महिलाओं ने घटना स्थल से घर ले गई। घायल को हॉस्पिटल ले जाने वाली गाड़ी को बुलाया और रास्ते में आरोपियों के द्वारा पिकअप गाड़ी खड़ी कर दी। जो भी गाड़ी घायलों को परिवारजनों के द्वारा हॉस्पिटल ले जाने का प्रयास किया तो आरोपियों द्वारा उस गाड़ी वाले को भगा देते। ऐसे में महिलाओं और ग्रामीणों के द्वारा कांग्रेस नेता ठाकुर अभिमन्यु सिंह फालना को फोन कर सूचना दी। तब ठाकुर अभिमन्यु सिंह फालना के द्वारा स्टाफ ड्राइवर को भेजकर घायल दीताराम को बाली हॉस्पिटल लाया गया, जहां प्राथमिक उपचार के बाद भगवान महावीर हॉस्पिटल सुमेरपुर रेफर किया। वहां भी स्थिति गंभीर होने के कारण रात को तीन बजे एम्बुलेंस से जोधपुर एम्स हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया, जहां स्थिति नाजुक बनी हुई है और घायल का इलाज शुरू है। ठाकुर के ड्राइवर, स्टाफ और साथी वहां साथ में खड़े हैं। एक कार्यकर्ता के साथ इस तरह से हमला होना और खुद ठाकुर ने जिम्मेदारी संभाली, स्टाफ के साथ गाड़ी भेजी और उनको जोधपुर इलाज के लिए ले जाया गया और साथ ही उनके मदद के लिए पल पल खड़े हुए हैं, पल पल की जानकारियां ले रहे हैं। ठाकुर अभिमन्यु सिंह फालना कुंडाल गांव की नदी पैदल पार कर दीताराम पक के परिवारजनों से मिले, हर तरह की संभव मदद देने का भरोसा दिलाया और कहा कि जोधपुर एम्स में इलाज शुरू है और जिसकी निगरानी मैं स्वयं कर रहा हूं। इस दौरान बाली प्रशासन भी हरकत में आया और D Y S P C I थानेदार समेत प्रशासन मौके पर पहुंचा। मौका मुआयना करने और आरोपियों को लेकर ठाकुर अभिमन्यु सिंह फालना के तेवर दिखे। तीखे तेवरों के साथ उन्होंने कहा कि जल्द आरोपियों के पुलिस द्वारा पकड़कर सजा का प्रावधान लागू करें और बड़ा नहीं तो अन्य जन आंदोलन किया जाएगा। यहाँ पर स्थानीय कार्यकर्ता और ग्रामीण लोग मौजूद रहे। घायल दीताराम और दीताराम का भतीजा लशाराम पुत्र भूराजी उम्र 21 वर्ष 29 जून, चाचा दीताराम पुत्र बिरमा राम जी और सुरेश पुत्र झालाराम जी, मुकेश पुत्र नोपाराम नेकाराम बाबूजी, राजू पुत्र डूंगाराम, महेंद्र पुत्र डूंगाराम, प्रकाश पुत्र बिरमाराम जातिगण कुंडाल स्कूल के पास बिरसा मुंडा मूर्ति चौक पर बैठे थे। फिर सभी शाम को करीब छह बजे से पैदल पैदल सात बजे घर के लिए रवाना हुए और सभी नदी के किनारे पुत्र हीरा पुत्र माना गरसिया के घर के सामने पहुंचे तो हीरा पुत्र माना के घर उसकी लड़की की शादी में कुंडाल सरपंच का पति पिंटू कुमार ने कहा कि मेरा दुश्मन दीताराम जा रहा है, उसे जान से खत्म कर देते हैं। तभी पिंटू कुमार और इसके साथियों ने मिलकर दीताराम, सुरेश, मुकेश, कैलाराम, नेका, राम लाडू, राम राजू, महेंद्र पर पत्थरों से हमला कर दिया। तो चाचा दीताराम के पत्थर लगने से नीचे गिर गए। सोहनलाल पुत्र पाताराम ने कुल्हाड़ी से दीताराम के सिर पर मारी। कालूराम पुत्र मनसाराम ने लाठी से वार किया। शेष सभी आरोपियों ने हमें पत्थर मारे, जिससे मेरे और सुरेश, कैलाराम, मुकेश प्रकाश के भी चोट लगी तथा अन्य सभी अभियुक्तों के द्वारा लगातार पत्थर मारने से घायल दीताराम को वहीं छोड़कर दीताराम के घर की तरफ भागे। दीताराम की पत्नी और घर की महिलाओं ने मौके पर पहुंचकर दीताराम को हॉस्पिटल पहुंचाया। कई बार प्रयास किए हॉस्पिटल ले जाने के लिए, लेकिन आरोपियों के द्वारा बार बार रोका जाने लगा। ऐसे में ठाकुर अभिमन्यु सिंह फालना को फोन पर सूचना दी गई, जिस पर ठाकुर अभिमन्यु सिंह ने तुरंत प्रभाव से अपनी कार भेजकर घायल दीताराम को हॉस्पिटल पहुंचाया। पुलिस आरोपियों की तलाश में जुटी है। पुलिस प्रशासन के द्वारा जगह जगह तलाश की जा रही है। Vande Bharat News से मोहसिन खास की खास रिपोर्ट।